जैमाल की समय फोटो खीचने के विवाद में युवक की हत्या नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज निशन वोई हलडी बलिया में मोबाइल के विवाद में रवीवार की रात एक युवक की चाकू मार कर हत्या कर दी गई खबर पाकर पहुची पुलिस ने आरोपी तो गिरफतार करने के साथ ही प्रयूक तचाकू को भी बरामत कर लिया है हासनगर निवासी महेश शहानी की पुत्र की बराच शनिवार को बास डी कोथवाली छेतर के मेरी टार गाउ गई थी पुलिस का कहना है कि बारात में जैमाल के दोरान मोबाइल से फोटो किशने को लेकर हास नगर निवासी बादल सहानी का मोबाईल उसी गाउं के सूरज सहानी ने छीन लिया इसको लेकर दोनों के बीच मार पीट भी हो गई हलाकि तत्कलिक तोर पर लोगों ने बीच बचाओ करा के मामला शांत करा दिया था पुलिस के नुसार रविवार की राद बादल का बड़ा भाई 24 वर्षिये टुन्टुन छोटे भाई का मोबाईल मांगने सूरज के घर पहुँच गया कहा सुनी के बीच विवाद बढ़ गया तत्था रामायर के पुत्र सूरज ने चाकू से हमला कर टुन्टुन की हत्या कर दी भाई को बचाने में बादल भी जखमी हो गया घटना को अंजाम देने के बाद सूरज फरार हो गया जबकि गाउं में कोराम मच गया जानकारी होते ही इलाकई पुलिस के साथ एस पी विपिन ताड़ा पहुँच गए पीडित परिवार से पूछताच के बाद उन्होंने आरोपित को गिरफ्तार करने का निर्देश दिया पुलिस ने बादल की तहरीर पर सूरज के खिलाफ गैर इरादतन हत्या का केस दर्ज कर लिया है इसके बाद पुलिस ने आरोपित सूरज को हनुमान मंदिर वसुधरपा कटही के पास से गिरफतार कर लिया इस घटना में शामिल अन्य तीन अभ्योक्तो रामायन सहानी, सरल सहानी, पत्रू सहानी, डाक बंगले के पास से गिरफतार किये गए पुलिस ने आरोपितों की निशान देही पर हत्या में प्रेवत चाकू को बरामत कर लिया